किसी भी चीज को समझने के लिए सबसे पहले मन को सांत रखना चाहिए और फिर काम पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि हम मन से ही प्रस्न खोज लेते हैं और मन में ही जवाब दे कर बैड़ जाते हैं भगवान स्री कृष्ण ने मन को सांत रखने के लिए दो चीजे बताये हैं भगवद किता में भगवान स्री कृष्ण कहते हैं मन का बेचैन उना उसका स्वभाव है हमारे मन को लगता है कि अगर अलग-अलग बातों के बारे में सोचता रहेगा तो हमें आने वाली हर मुश्किल और मुसीबत से बचा लेगा पर ऐसा होता नहीं हम अपने जीवन का काफी अधिक समय सोच विचार करके परसान होने में निकाल देते हैं भगवान स्री कृष्ण कहते हैं कि मन का यह स्वभाव बदलना मुश्किल जरूर है असंभव बिल्कुल भी नहीं क्या आप कोवए को कह सकते हैं कि वो काउं काउं की आवाज ना करें या फिर क्या आप किसी मेंड़ को कह सकते हैं कि वो पानी देखते ही उच्ची छलांग ना मारें हमारे मन का भी कुछ ऐसा ही हाल है जीवन में कुछ भी होता है अच्छा या बुरा हमारा मन उस पर काउं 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 करने लगता है काउं काउं से मेरा मतलब है चिंता करना ब्याकुल होना कोई बुरी बात होती भी नहीं और मन परसानी की उची उची लप्टे लेने लगता है कभी-कभी तो मुझे ऐसा लगता है कि हमसे कई लोग सिर्फ परसान होने के लिए जीते हैं सारी परसानी, पीड़ा, दुविधा, अक्सर हमारी मन की बनाई हुई कहानिया होती है भगवान श्री कृष्ण भव में हमारे मन को सांत और इस्थिर करने के लिए दो उपाय देते हैं पहला ध्यान लगाना या मेडिटेशन करना, दूसरा बैराग या भाव सिखना अब ध्यान या मेडिशन सब्द सुनते ही, आप मेंसे कई लोग कहेंगे कि आप आख बंद कर सासे अंदर बाहर नहीं ले सकते हैं यहां हम सब गलती कर बैठते हैं मेडिटेशन या ध्यान का मतलब सिर्फ आख बंद कर बैठना नहीं होता है meditation का मतलब होता है अपना पूरा ध्यान किसी चीज पर लगाना और उसे हटने नहीं देना अगर आप रोटी बना रहे हैं तो सिर्फ उस बात पर ध्यान देजिए अगर आप picture देख रहे हैं तो अपना पूरा ध्यान picture पर लगाएं यह मत सुचे कि picture देखकर आपका अपना कितना समय बरबाध कर रहे हैं जब आप जीवन के हर छोटे बड़े काम को पूरा ध्यान से करते हैं तो आपका जीवन ही एक meditation बन जाता है ऐसे जीवन में सांती, इस्थिर्ता, साहस और सफलता का होना अनिवारे हैं बैरागय भाव दूसरा हुपाय है बैरागय का अर्थ है या नहीं है कि आप सब कुछ छोड़ कर चंगल में जाकर बैड़ जाएं बैरागय का सच्चा अर्थ है कि आप जो काम कर रहे हैं उसका क्या नतीजा या result निकलेगा उसकी चिंता ना करें जैसे अगर आपने कोई इंटर्वी दिया है आप यह कर सकते हैं कि पूरे मन से तयारी करें और अपना वेश्ट दे कर आएं वो नोकरी मिलना या ना मिलना आपके हाँ में नहीं है इस नतीजे के पीछे अलग-अलग चीज़े हैं जो आपके बिलकुल कंट्रोल में नहीं है तो जिस चीज़ के बारे में आप कुछ नहीं कर सकते उसके बारे में चिंता भी ना करें यही बैराग्या का सच्चा मतलब होता है और यही है भगवान श्री कृष्ण का दूसरा उपा है मन को चिंता की लपोटो से बचने का याद रखिए आप पूरे के पूरे इंसान है समझदारी सहयम और कुछलता से भरे इंसान है आपका मन जब भी कोवे की तरह अलग-अलग बातों पर आपको परसान करने लगे तब अपने मन को भी प्यार से समझाईए और सांथ कर लिजिए बस अपने उपर विश्वास रखिए कि आप कभी अपना बुरा नहीं होने देंगे आसा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंदा है रहेगा पसंदा है रहेगा तो कॉमेंट करके जरूर बताएं और चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वेल आपन को प्रेस करके ओल फे क्लिक कर लें भुल जाया स्रीकिस्मा